इस मूवी में टोटल तीन पार्ट्स हैं। पहले तो मैंने यही सोचा था कि इसके तीनों पार्ट्स देख लेते हैं और फिर एक वीडियो बना देता हूँ तीनों ही पार्ट्स को लेके। फिर मैंने सोचा कि नहीं यार, एक एक करके आराम से पार्ट देखते हैं, हर एक की वीडियो बना देते हैं और अपलोड कर देते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ rise of the planet of the ape जो 2011 में आई थी और इसे जो डायरेक्ट किया है रूपर्ट वेट ने, और जो इसके अंदर कास्ट है Andy Serkis, जिन्होंने अपनी वॉइस दी है Caesar नाम के एक chimpanzee यानी वानर को, क्रिस्टोफर गॉर्डन जिन्होंने अपनी वॉइस दी है कूबा नाम के एक chimpanzee यानी उस एक करेक्टर एक वानर है, और James Franco जिन्होंने प्ले किया Will Rodman का किरदार जो एक डॉक्टर है। अब कहानी पर आते हैं। सबसे खूबसूरत बात इस मूवी की मुझे ये लगी कि इसमें जो भी चीज़ें दिखाई गई स्टेप बाय स्टेप धीरे धीरे चीज़ों को दिखाया गया, यानी कि हर एक करेक्टर को ढलने का मौका दिया गया और उसको समझने का पूरा मौका दिया गया। ये नहीं कि कोई चीज़ ऐसी चुटकी बजाते ही चेंज हो रही है। किसी चीज़ का शुरू होना उसके बेसिक से उसको दिखाया गया, मतलब कि एक स्टार्टिंग पॉइंट, साम्राज्य की उत्पत्ति कैसे हो रही है उसको बहुत बिल्कुल बेसिक से इसको दिखाया गया है। तो इसकी जो कहानी जो शुरू होती है, एक लैब के अंदर एक दवाई बनाई जा रही है, Will Rodman उस दवाई को बना रहा है। काफ़ी टाइम से इस दवाई पे काम चल रहा है। मूवी में दिखाया गया है कि वो पाँच या तीन साल से इस दवाई के ऊपर काम कर रहा है। उस दवाई का नाम होता है ए जेड एक सौ बारह, जो अल्जाइमर की बीमारी को ठीक करने के काम आता है। अल्जाइमर मतलब कि ये एक तरीके से दिमागी बीमारी को ठीक करने के काम आता है। जो लोग पागल हो रहे हैं, जिनकी भूलने की क्षमता बहुत ज़्यादा है, मतलब कि वो हर चीज़ वो भूल जाते हैं, तो उनको उनकी दिमागी शक्ति को बढ़ाने के लिए ये दवाई बनाई जा रही है। और Will Rodman इस दवाई को बनाने के लिए बहुत टाइम से लगा हुआ है और वो जल्द से जल्द इस दवाई को इंसानों पे टेस्ट करना चाहते हैं। इंसानों पे टेस्ट इसलिए करना चाहते हैं क्योंकि Will Rodman के पिता को खुद ये बीमारी होती है, वो खुद पागल हो रहे होते हैं, तो इसलिए ये रीज़न होता है कि वो जल्द से जल्द इसको इंसानों पे टेस्ट करना चाहते हैं। लेकिन इंसानों पर टेस्ट करने से पहले इसे एक टेस्ट इसका चल रहा होता है इस दवाई का वानर्स के ऊपर यानी chimpanzee के ऊपर, जिनको जंगल से पकड़ पकड़ के लाया जाता है, जिनके ऊपर ये टेस्ट किया जा रहा है। तो काफ़ी टाइम से ये टेस्ट हो रहा है, किसी पर नहीं बन रहा, किसी में इसमें चेंजेस होते हैं। फिर एटलीस्ट एक कुछ एक वानर्स को फिर लाया जाता है, दवाई को एक नया रूप बना के एक वानर, मादा वानर को इस बार इसके इसको दिया जाता है। उसका कुछ 19 ऐसा कुछ नाम रखा जाता है उस बंदर का या वानर का। तो उसके ऊपर ये जो दवाई है वो काम कर जाती है, उसका दिमाग तेज़ हो जाता है। मैं यहाँ बता दूं कि जिसका दिमाग मतलब कि पागल हो रहे होते हैं तो उसको ठीक करने में, और जिनका दिमाग पहले से ही ठीक है उनको तेज़ करने में एक तरीके से दवाई काम कर रही थी। तो उस वानर का दिमाग तो पहले से ठीक था, तो इस दवाई ने उसके ऊपर और अच्छा प्रभाव ये डाला कि उसका दिमाग तेज़ होने लगा, वो पजल्स को सोल्व करने लगी। तो Will Rodman को लगा कि हाँ अब ये दवाई काम करने लगी है। डायरेक्टर्स को बुलाते हैं, उनको बताते हैं कि दवाई बहुत अच्छे से काम कर रही है। तो जिस दिन डायरेक्टर्स आते हैं उस दिन ये जो मादा वानर है ये हमला कर देती है और सबको लगता है कि ये दवाई का बुरा असर है और इसलिए इसको मार दिया जाता है, वहीं गोली गोली मार देते हैं इसको। जब चीज़ें हो जाती हैं उसके बाद पता चलता है कि ये प्रेग्नेंट थी और इसका बच्चा हो चुका है और वो अपने बच्चे को बचाने के लिए ये हरकत कर रही थी। तो लेकिन ये देर हो चुकी होती है उस सब वानर्स को मारने का उस कंपनी का जो मालिक है, मुझे नाम नहीं पता उस कंपनी के मालिक का नाम क्या था, स्काई स्कूल ऐसे कुछ करके वो कंपनी थी। तो उस कंपनी का माल, मालिक जो है वो सभी वानरों को मारने के आदेश दे देता है। लेकिन उसके बच्चे को विल अपने घर पे लेके चला जाता है, उसका नाम वो Caesar रखता है। कुछ एक टाइम बाद विल को पता चलता है कि जो Caesar है उसके अंदर जब उसकी माँ को ये दवाई दी गई थी तो उसके ऊपर भी इस चीज़ का असर हो चुका है। तो उसका दिमाग धीरे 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 इतना तेज़ हो जाता है कि वो चीज़ों को पढ़ने लग जाता है, समझने लग जाता है, इशारों में बातें करने लग जाता है। तो वो चीज़ मतलब कि इंसानी भाषा को समझना, इशारों में बातें करना, ये सब विल उसे सिखाता है, लेकिन वो इस चीज़ को बहुत जल्दी ग्रैब कर लेता है। और धीरे धीरे Caesar को ये महसूस होने लगता है कि अब उसकी जगह इंसानों के पास नहीं है, उन अपने ही वानर्स के पास है, क्योंकि उसके साथ कुछ ऐसी दिखाए गए हैं वाक्य, जैसे उसे पालतू बना के रखा जा रहा है। फिर जैसे वो बड़ा होता है तो जैसे बड़ा मतलब chimpanzee बनता है या वानर बनता है तो लोगों को उससे डर लगने लग जाता है, इसको जू में भेज दिया जाता है। तो वहाँ अपने ये जो और बाकी वानर्स हैं उनको देखता है, वानर्स कह रहा हूँ, वानरों को देखता है, इंग्लिश को, हिंदी को इंग्लिश एस लगा के बना रहा हूँ, सॉरी प्लूरल बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो बहुत सारे वो वानरों को देखता है, तो उनको वहाँ से निकालने की सोचते हैं कि इनको बाहर निकाला जाए, इनको अब आज़ाद किया जाए, क्योंकि आ, किसी को भी अंदर पिंजरे में रखना खैर ये बहुत गलत चीज़ है। तो इसको ये लगता है क्योंकि जिसके पास सोचने की क्षमता आती है तो वो अपनी आज़ादी की बात तो बेशक करता ही करता है, क्योंकि जानवर को ही गुलाम बना के रखा जाता है, ऐसी प्रीत चलती है। लेकिन जिसके पास जिसके पास क्षमता होती है तो वो अपनी आज़ादी की ज़रूर बात करता है। तो यहाँ पर ये अपने जो अपनी कम्युनिटी है उसको बाहर निकालने के लिए उनको वो दवाई वो दे देता है जिससे उनका दिमाग तेज़ हो जाता है, उनको इशारों में बात करना और सिखा देता है। और एक चीज़ इसमें ये दिखाई गई है कि Caesar जो है वो बहुत अच्छा है, वो इंसानों को नहीं मारना चाहता जब तक कि ज़रूरत ना पड़े। वो तो अपना एक साम्राज्य खड़ा करना चाहता है। साम्राज्य it's mean कि वो अपनी वानरों की कम्युनिटी को लेके जंगलों में जाना चाहता है, लेकिन इंसान ये होने नहीं देने चाहते क्योंकि इंसानों को लगता है कि वो ख़तरनाक है, उसे मार देंगे, उन सबको मार देंगे, तो इसलिए वो इनके बीच में लड़ाई होती है। एटलीस्ट Caesar जो है वो उन सबको जंगल में लेके भी चला जाता है और वहाँ पे एक नया इनका साम्राज्य शुरू हो जाता है। इस मूवी की सबसे खूबसूरत बात तो मुझे यही लगी कि धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप इस मूवी का बढ़ना दिखाया गया है। Caesar के अंदर जो बदलाव होते हैं उसको समझने का पूरा मौका दिया गया है। ये मूवी आपको स्टार्टिंग से लेके एंड तक पूरी बांध के रखने वाली है। आप पलक झका झपकाए बिना ये मूवी देखने वाले हो कि भाई हाँ अब क्या होने वाला है, अब इस चीज़ के बाद क्या होगा, कैसे उसके अंदर बदलाव हो रहे हैं। खैर इस मूवी के अंदर इंसानों को बहुत ज़्यादा क्रूर दिखाया गया।
जैसे मैंने इसके ट्रेलर सेकंड और थर्ड भी मैंने ट्रेलर पहले देख लिया है कि ट्रेलर में क्या है, तो उनके अंदर भी इंसानों को क्रूर ऐसा मुझे लगता है कि उनके अंदर भी वो दिखाया गया होगा, क्योंकि फर्स्ट पार्ट के अंदर है तो ऑब्वियसली सेकंड और थर्ड पार्ट के अंदर इसको कंटिन्यू रखा ही गया होगा। खैर ये मूवी आपको बेशक आपको निराश नहीं करने वाली है। और इस टाइम पे अगर आप कोई मूवी खोज रहे हो जिससे लगे कि आपको आपका टाइम ऐसी मूवी पे देना चाहिए जिसको आप एंटरटेन हो सको, आप अपने आप को एंटरटेन कर सको, तो आपकी उम्मीदों पे ये मूवी खरी उतर सकती है। तो मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूँगा 8.5 आउट ऑफ 10 स्टार। बेशक बहुत लोगों ने ये मूवी देखी होगी, 2011 की मूवी है, और जिन लोगों ने देखी है और ये मेरी आवाज़ उन तक पहुंच रही है, उम्मीद करता हूँ पहुंच भी रही होगी, तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताएं कि आपको ये मूवी कैसे लगी। बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।